हेलो, आप सभी को नमस्कार। पहली बार यानी विश्व में पहली बार कोई सम्मेलन हुआ है जो Nuclear Energy के ऊपर हुआ है। Nuclear energy मीन्स नाभिकीय ऊर्जा। हालाँकि समिट कंक्लूड हो गया मार्च के लास्ट वीक में, ये कंक्लूड हो गया कहाँ पे? Brussels में, बेल्जियम का राजधानी है। और IAEA यानी International Atomic Energy Agency ने इन्हें टर्निंग पॉइंट माना है। अब हम इस वीडियो के माध्यम से यह जानने का प्रयास करेंगे कि जब ये फर्स्ट ईवर है तो क्यों यह फर्स्ट ईवर हुआ है या Nuclear Energy Summit, क्लियर। लेकिन Nuclear energy पे मैंने कई वीडियो बनाया हूं, लेकिन एक वीडियो मैंने हाल फिलहाल बनाया हूं जो पहली बार सेकेंड चरण यानी सेकेंड स्टेज का फास्ट ब्रीडर रिएक्टर ने काम करना शुरू किया, यानी सेकेंड स्टेज में पहुंच चुका है। खुद हमारे प्राइम मिनिस्टर इसके एविडेंस थे, है ना। कोर लोडिंग हो चुका है, उसके बाद क्रिटिकली अचीव होगा या इसमें फ्यूल वगैरह डाला जाएगा, चेक किया जाएगा, इसके बाद में यह काम करना शुरू कर देगा। इस वीडियो में मैंने सारी चीज बताया हूं कि तीनों स्टेज क्या है और नाभिकीय एनर्जी यानी Nuclear energy कैसे प्रोड्यूस होता है, ये सारी चीज मैं इसमें बता चुका हूं। एक बार जाके आप चेक कर लेंगे और मैं इंड स्क्रीन पे भी इसको डाल दूंगा। क्लियर। चलिए शुरू करते हैं न्यूज। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए, ये क्यों चर्चा में है। पहली बार, फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड, अगर CurrentAffairs की बात करें तो कोई चीज अगर पहली बार होता है तो वह हमेशा नया ही रहता है, हमेशा वो CurrentAffairs ही रहता है। तो पहली बार यह Nuclear Energy Summit हुआ है, कहां पे? Brussels में हुआ है और इंडिया भी इसमें पार्टिसिपेट किया है। टोटल 30 कंट्री में इंडिया भी एक है जो पार्टिसिपेट किया है। अब यह समिट जो हुआ है, अब क्यों, क्यों यह इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा सा आप समझिए। बैकग्राउंड में मैं आपको ले चलता हूं। अभी जो एनर्जी, चूंकि Nuclear energy, एनर्जी जहां भी Nuclear energy की बात हो रही है तो समझिए इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना, चूंकि बम बनाने के लिए तैयार नहीं है, ऐसा अलाउ नहीं है। तो अगर इलेक्ट्रिसिटी की बात करें तो इलेक्ट्रिसिटी सबसे ज्यादा विश्व में भी बात करें और इंडिया में भी बात करें तो सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होता है किससे? कोल से। कोल से ही एनर्जी सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होता है। अब कोल के साथ दो प्रॉब्लम है। पहला प्रॉब्लम क्या है, कोल के साथ या जलने के बाद ये इसको जलाया जाता है, पानी गर्म किया जाता है, टरबाइन चलाया जाता है, बिजली पैदा किया जाती है, यही प्रोसेस होता है। अब इसमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, सॉक्स, नॉक्स, कार्बन मोनोऑक्साइड, बहुत सारी गैसेज निकलती है जो इन्वायरमेंट में फैलती है। और यह गैसें क्या है? यह ग्रीन हाउस गैस है। यानी green house means green house gas क्या करता है? जो भी इंफ्रारेड धरती इमिट करती है गर्म होने के बाद उसको ट्रैप कर देता है, यानी रोक देता है। और रोक देता है तो क्या होता है? या यहाँ गर्मी धरती पर हमारे इन्वायरमेंट में ज्यादा हो जाता है। अभी देखते हैं अभी मार्च अप्रैल में कितना गर्मी है। अब गर्मी होने के कारण सारे चीजें क्लाइमेट ही चेंज हो जाता है। जहां जाड़ा होना चाहिए गर्मी होने लगता है, गर्मी होना चाहिए जाड़े होने लगते हैं, जाड़े होने चाहिए बरसात होने लगते हैं, हर चीज अस्त व्यस्त हो जाते हैं। इतने जंगल में फायर हो रहे हैं, क्यों? climate change के कारण। तो एक तो इसके साथ ये प्रॉब्लम है। दूसरा प्रॉब्लम है कोल जो है फॉसिल फ्यूल है, यानी जीवाश्म ईंधन है। मिलियंस ईयर्स एगो अर्थ के क्रस्ट में है ना, पेड़ पौधे जीव जंतु के दबने के कारण यह हाइड्रोकार्बन फ्यूल बने हैं, तो यह कभी ना कभी तो खत्म होगा। तो क्या हो जाएगा, यहाँ यहाँ पे क्या सिक्योरिटी की बात आती है ना, यह खत्म हो जाएगा तो कि, कैसे यूज करेंगे। दो चीज इसके साथ है, इस दोनों चीजों को, इस climate change और energy security, इन दोनों को सॉल्यूशन करने के लिए यह समिट हुआ है। और यह समिट किसके देखरेख में हुआ है? International Atomic Energy Agency, या अंतरराष्ट्रीय संस्था जो पूरे विश्व में Nuclear energy यानी सिविलियन के लिए यानी कंस्ट्रक्टिव पर्पस के लिए यह देखरेख करता है, सजेशन देता है और देखरेख करता है। तीसरे अलावा यह रखवाली भी करता है, कहीं इस एटॉमिक एनर्जी का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं। क्लियर? तो यह न्यूज है। अब हम देखते हैं, चूंकि पहले वीडियो में बता चुका है कैसे एनर्जी प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन थोड़ा सा रिकैप मैं यहां करना चाहता हूं चूंकि इस न्यूज को समझने में आपको मदद मिलेगा। देखिए, कोई भी मैटर है वह सबसे छोटा क्या होता है? एटम होता है, पहले ऐसे माना जाता था, लेकिन बाद में रिसर्च में पता चला कि नहीं, एटम के अंदर भी तीन पार्टिकल है। उसके केंद्रक में यानी नाभिकीय में क्या होता है? इलेक्ट्रॉन होते हैं, पॉजिटिव चार्ज होते हैं, प्रोटॉन होते हैं, पॉजिटिव चार्ज होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं, निगेटिव चार्ज होते हैं, और इलेक्ट्रॉन चारों तरफ घूमते रहता है, जो क्या निगेटिव चार्ज होते हैं, सॉरी न्यूट्रॉन जो है न्यूट्रल होता है, कोई चार्ज नहीं होता, इसमें कोई चार्ज नहीं होता, इस पे पॉजिटिव चार्ज होते हैं, इस पे निगेटिव चार्ज होते हैं। क्लियर? ये न्यूक्लियस हो गया। अब सॉरी, यह न्यूक्लियस के अंदर प्रोटो, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। क्लियर? अब यह जो चारों तरफ घूमते रहता है, हालांकि यह इतना ही तीन नहीं, अभी तक तो 200 से ज्यादा पार्टिकल खोजे जा चुके हैं, लेकिन हमारा काम ये तीन से ही चल जा रहा है, जिसको सब एटॉमिक पार्टिकल्स भी बोलते हैं। अब इसमें क्या होता है कि अगर किसी भी मैटर में कितने एटम होंगे, अगर किसी मैटर को दो एटम, किसी भी चीज के दो एटम को मिला दिया जाए, अगर वह एक बन जाए एक बन जाए तो उसमें भी एनर्जी निकलता है। अगर कोई एक बड़ा एटम है उसको दो भाग में तोड़ दिया जाए तो उसमें भी एनर्जी निकलता है, है ना। तो इसी को बोलते हैं नाभिकीय एनर्जी। यानी इसमें क्या नाभिक काम कर रहा है, केंद्रक जुड़ रहे हैं और टूट रहे हैं, है ना। जैसे दो तरह के होते हैं, देखिए यहाँ पे क्या होगा, न्यूट्रॉन से मैंने बम्बार्ड किया यूरेनियम 235 पे, या दो भाग में टूट गया, क्रिप्टन बन गया, बेरियम बन गया, तीन न्यूट्रॉन और तैयार कर दिया। अब इसमें बहुत सारा एनर्जी निकलेगा। यहां देखिए ड्यूटेरियम हाइड्रोजन का आइसोटोप है, ट्राइटीरियम हाइड्रोजन का आइसोटोप है, दोनों मिलके एक हीलियम बन गया, एक न्यूट्रॉन निकला, इसमें भी बहुत सारे एनर्जी निकलेंगे। क्लियर। अब इसमें क्या होगा, टूटा तो इसको बोलते हैं विखंडन, नाभिकीय विखंडन, न्यूक्लियर फ्यूजन। जुटा तो क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन, यानी नाभिकीय संलयन। अब जितने भी हमारे स्टार है इंक्लूडिंग सूर्य, सूर्य देवता, सारे में यही न्यूक्लियर फ्यूजन, फ्यूजन होते हैं। यानी सूर्य के नाभिक में इतना हाइड्रोजन है कि वह एनी टाइम रिएक्शन होते रहता है। दो हाइड्रोजन मिलके एक हीलियम बनते हैं, दो हाइड्रोजन मिलके एक हीलियम बनते हैं, बिलियन ईयर से वह हमें एनर्जी दे रहा है। क्लियर। अब आते हैं, अभी दोनों से एनर्जी निकलता है, लेकिन इसको आप अभी धरती पे कंट्रोल नहीं कर पाए हैं। अभी बहुत सारे एक वीडियो भी मैंने बनाया था कि कंट्रोल करने की जरूरत, कंट्रोल किया जा रहा है धीरे धीरे। अब ये भी, ये भी कंट्रोल नहीं किया जा सकता, लेकिन इसको समहाउ हम कंट्रोल कर ले रहे हैं। इससे ही एटम बम भी बनता है, इससे हाइड्रोजन बम भी बनता है, दोनों का डिस्ट्रक्टिव पर्पस भी है, है ना। तो इसी से पूरे विश्व में nuclear energy की जहां तक बात हुई आज तक, कल हो सकता है इसे भी तैयार हो जाए, तो वह न्यूक्लियर फ्यूजन से हो रहे हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन से अभी नहीं, अभी एक्सपेरिमेंटल पर्पस में है। क्लियर। अब इसमें क्या होते हैं, कंट्रोल रॉड से बहुत सारी Technology मैं उस वीडियो में बताया हूं, कंट्रोल किया जाता है इसके रिएक्शन को, पानी गर्म किया जाता है, हीट प्रोड्यूस किया जाता है, पानी गर्म किया जाता है, स्टीम प्रोड्यूस किए जाते हैं, टरबाइन चलाए जाते हैं, जनरेटर से उसको मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। यही प्रोसेस है एटॉमिक एनर्जी का, nuclear energy का। आया बात समझ में? Nuclear energy थोड़ा सा रिकैप मैं दिया हूं कि थोड़ा समझ में आ जाए आप लोगों को। क्लियर। अब आते हैं इसी पे सारी nuclear energy, जो भी अगर बात होती है nuclear energy का, तो आज तक अभी तक न्यूक्लियर फ्यूजन पे ही, यानी न्यूक्लियर यानी नाभिकीय विखंडन पे ही बेस्ड है, इंक्लूडिंग इंडिया। क्लियर। अब आते हैं क्यों यह meeting हुआ, अभी तक तो समझ गए कि क्यों यह meeting हुआ। देखिए 2011 में जब Fukushima accident हुआ था, न्यूक्लियर एक्सीडेंट, और यूक्रेन पे भी लड़ाई हुई, तो उस समय उन, उनके पास भी सबसे पुराना रिएक्टर भी क्षतिग्रस्त हुआ, चूंकि अटैक रशिया की तरफ से हुआ था। तो इसके कारण सभी लोग जो है ना इस स्थिर हो गए थे कि अब एटॉमिक एनर्जी क्या किया जाए। बाद में जो यह इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय संस्था, उन्होंने एक इनिशिएटिव शुरू किया, Atoms4Climate। अब climate change की हर जगह बात हो रही है, हर साल यूएनएफसीसी का meeting होता है जिसे कॉप बोला जाता है। बहुत वीडियो मैं कॉप पे बनाया हूं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, यानी जितने कंट्री होते हैं यूएनएफसीसी का हर साल मिलते हैं। तो वहां पे या जा जा के कॉप में यूएई अपना Atoms4Climate initiative को प्रचार करते थे कि भैया इसको भी अपनाया जाए। लेकिन दो साल पहले जब COP27 हुआ था शर्म अल शेख में, तो वहां पे आईए ने ये पहली बार पेवेलियन में यानी आदमियों के बीच में इसको रखा। लोग सुने Atoms4Climate, यानी एटम का उपयोग कीजिए, nuclear energy का उपयोग कीजिए क्लाइमेट को बचाने के लिए। लेकिन पिछले साल COP28 में जो दुबई में हुआ है, 20 कंट्री इंक्लूडिंग इंडिया, इन्होंने प्रतिज्ञा लिया। हालांकि इंडिया इसमें ट्रिपलिंग में प्रतिज्ञा में नहीं है, यानी बीस दो हजार पचास तक 2020 के बेस बना के nuclear energy को तीन गुना करना है, इसमें इंडिया नहीं है। लेकिन हाँ, इंडिया एक्सेप्ट किया है कि nuclear energy को हम बढ़ाएंगे, तीन गुना नहीं करेंगे। बाकी कंट्री ने इसको प्लेज किया, प्रतिज्ञा लिया। क्लियर? इसीलिए यह पहली बार Nuclear Energy Summit हुआ है। अब हम आते हैं थोड़ा सा इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज देखते हैं कि क्यों यह इंपॉर्टेंट है। हमारे प्राइम मिनिस्टर भी कई बार इसकी चर्चा किए हैं अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे। अगर nuclear energy के केस में हम देखते हैं तो यह बताया जाता है कि संभवतः जो भी जीवाश्म ईंधन हम यूज करते हैं, अभी बात की है ना कोल, पेट्रोलियम, पोटम, हो सकता है इसका सब्स्टिट्यूट हो जाए कब, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में। अभी इलेक्ट्रिसिटी की बात हो रही है, है ना, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में। क्लियर? यह क्या होगा, ये clean source of energy होगा। क्लीन मतलब पूरी तरह क्लीन नहीं है, यानी इसमें भी कार्बन उत्सर्जन होते हैं लेकिन कम होते हैं। एक IAEA का एक कोट मैं रिपोर्ट यहां पे लाया हूं कि जो भी लाइफ साइकिल होते हैं nuclear energy का, अब लाइफ साइकिल का मीनिंग क्या होता है, nuclear energy बनाने के लिए सबसे पहले न्यू आप रिएक्टर बनाएंगे, है ना, रिएक्टर बनाने के बाद यूरेनियम का माइनिंग होगा दो सौ अड़तीस, उसके बाद में उसका इनरिचमेंट आप करेंगे यूरेनियम का, चूंकि नॉर्मली दो सौ पैंतीस ज़्यादा मिलते हैं, दो सौ अड़तीस आपको बनाना पड़ेगा, कंसंट्रेशन बढ़ाना पड़ेगा। पिछले साल UPSC के पीटी में पूछा था। उसके बाद में भी बहुत सारे Technology करके उसके बाद में कोर लोडिंग करेंगे, उसके बाद में क्रिटिकली अचीव कराएंगे। इन सारे प्रोसेस को बोलते हैं लाइफ साइकिल। इस सारे लाइफ साइकिल में भी ग्रीन हाउस गैस इमिशन होते हैं। ऐसा गैस जो ग्रीन हाउस, जो जो हमारे अर्थ के टेम्परेचर को बढ़ाते हैं। लेकिन ऐसा IAEA के अनुसार, IAEA के अनुसार पाँच से छह ग्राम ही पर किलोवाट पे यह उत्सर्जित करते हैं। हालाँकि प्राइवेट बहुत सारे स्टडी हैं जिसमें 50 से 60 ग्राम तक बात करते हैं, लेकिन IAEA बात करते हैं कि 5 से 6 ग्राम ही उत्सर्जित होते हैं। लेकिन फिर भी यह 100 गुना कम है कोल फायर यानी कोल आधारित इलेक्ट्रिसिटी से, और लगभग हाफ है एवरेज में solar and wind generation का। तो सबसे अच्छा हुआ कि नहीं हुआ? अच्छा हुआ ना। दूसरी इसका एडवांटेज क्या हो सकता है कि यह पेरेनियल हमेशा अवेलेबल होगा, यानी एक बार यूरेनियम आप डाल दिए उसमें तो हमेशा हीट प्रोड्यूस कर रहा है। जबकि अगर आप बात करते हैं विंड और सोलर को, तो अगर हवा आने, हवा चलना बंद हो गया तो कैसे विंड एनर्जी आप करेंगे, या अगर बारिश हो रही है बहुत दिन से धूप ही नहीं उगा रहा तो कैसे आप सोलर एनर्जी जनरेट करेंगे। तो चूँकि यह सीजन पे डिपेंड करता है, टाइम पे डिपेंड करता है, लेकिन यह इस तरह की व्यवस्था नहीं है। तो दो एडवांटेज देखें, एक तो क्लीन एनर्जी है कंपेयर टू फॉसिल फ्यूल, है ना। अभी आप देखें कि इंटायर लाइफ साइकिल को भी अगर जोड़ दे तो हंड्रेड गुना कम लोअर कार्बन फुटप्रिंट है। दूसरा क्या है, यह पेरेनियल है, ऐसा नहीं कि सीजन और टाइम पे डिपेंडेंट है। अब इतने एडवांटेज होने के बाद क्यों नहीं डेवलप हम लोग कर पा रहे हैं Nuclear energy? यहां पे देखिए क्यों पुअर अपटेक है Nuclear energy का। अगर कंट्री की बात करें तो पूरे विश्व में केवल इकतीस देश ही है जहां पे Nuclear energy का इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए किया जाता है, यानी नाभिकीय ऊर्जा से बिजली पैदा किया जाता है। और मान लेते हैं कुछ सात और है जो इसके दिशा में काम कर रहे हैं, अभी उत्सर्जित नहीं कर रहे हैं, है ना, अभी वह इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं कर रहे हैं, तो दोनों को भी जोड़ दे फिर भी अड़तीस हुआ, क्योंकि सात तो अभी नहीं कर रहे हैं, इकतीस लेकिन कर रहे हैं, जिसमें से हमारा इंडिया भी है, इस इकतीस में से एक हमारा इंडिया भी है। अगर ऑपरेशनल रिएक्टर की बात करें तो घटे हैं। पूरे विश्व में 2003 में चार सौ सैंतीस operational reactor थे, जो घट के आपको 20 साल में 411 हो गए होंगे, अभी 411 है, है ना। अब, अब इसका कारण केवल सेफ्टी नहीं है, सेफ्टी तो कारण ही है, एक चीज बहुत रिएक्ट, बहुत एक्सीडेंट होते हैं, रेडियो एक्टिव मटेरियल है, एक बार लीक कर गया तो विषैले गैस निकलते हैं, यूरेनियम है, है ना, alpha beta gamma rays, eighth ninth class में आप लोग पढ़े होंगे फिजिक्स में। सेफ्टी कंसर्न तो है, इसके अलावा भी एक सबसे बड़ा कंसर्न है इसका, जो कि यह पुअर अपटेक है, कि यह बहुत महँगा है।
अभी या इससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना थोड़ा सा कॉस्टली है Nuclear power से, चूंकि पूरे लाइफ साइकिल आप देखें, रिएक्-, न्यूक्लियर रिएक्टर तैयार करना, यूरेनियम, चूंकि हमारे पास यूरेनियम है नहीं, माइनिंग बाहर के देशों से मंगाना, ऑस्ट्रेलिया वगैरह से मंगाना है ना। अब 2005 में जो हम, अ, एग्रीमेंट किए हैं यूएसए, उससे कुछ राहत मिला है, है ना। तो यह बहुत महंगा है। दूसरी बात कि Technology जो है इसका बहुत महंगा, जो हमारे पास नहीं है। तो आप समझ, अब आप, आपके दिमाग में है कि Technology डेवलप कर सकते हैं, डेवलप हम कर रहे थे, लेकिन थोड़ा सा भी Technology डेवलप करना डाउन हो गया, चूंकि हम लोग ध्यान अभी दे दिए हैं सोलर और विंड पे। लास्ट डिकेट में, लास्ट दशक में हम सोलर और विंड पे ज्यादा ध्यान दिए, इसी कारण से यह अभी अब ज्यादा पुअर अपटेक है इसका। क्या पुअर अपटेक क्यों है? चूंकि सेफ्टी कंसर्न तो है ही है, कॉस्टली भी है, और Technology में हम ज्यादा अभी ध्यान दे रहे हैं सोलर और विंड पे। क्लियर? अब हम आते हैं, देखिए ये है, अ, Nuclear Energy जनरेशन, देखिए कम हुआ है ना। अगर 2003 की बात करें, यहां से देखिए यहां, यहां, बाद में यहां कम हो गया ना कुछ। तो इस तरह का पूरे या विश्व का है ना, या, या IAEA का सोर्स है, IAEA में लिख दिया हूं यहाँ पे, है ना। अब अब आते हैं कि number of reactor globally by age, कितने साल से, देखिए 0 से 10 साल का तिरसठ गो रिएक्टर, रिएक्टर है, लेकिन 40 से 50 साल का 127 गो रिएक्टर है। मतलब क्या हुआ कि मतलब वो कि नए रिएक्टर बन नहीं रहे हैं ज्यादा। इसका कारण आप देखें हैं क्यों, तो मेंस वगैरह में पूछ सकते हैं कि इतने एडवांटेज होने के बाद क्यों नहीं हो रहा, तो आपके पास बहुत सारे पॉइंट हो गए हैं, है ना। इसके अलावा अगर देखते हैं आप, देखिए Nuclear power इतने हैं, लेकिन शेयर कितना है न्यूक्लियर का, देखिए यही है, यहां 10% से लेके अगर यहां आप आएंगे तो 18, 19, 20 तक ही है। क्लियर। अब हम आते हैं कि इंडिया का क्या पोजीशन है, चूंकि इंडिया में है हम लोग, इंडियन है, है ना, तो जब तक इंडिया की बात नहीं होगी हम लोग कैसे कंपेयर कर पाएंगे। अभी तो पूरे विश्व का चल रहा था। अब अगर इंडिया की बात करते हैं, आज तक की रिपोर्ट में बता रहा हूं, 23 गो न्यूक्लियर रिएक्टर है जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहा है अभी। अगर पूरे कैपेसिटी की बात करें तो 7480 मेगावाट, इसको गीगावाट में कन्वर्ट करें तो 7.5 गीगावाट है। क्लियर। 10 रिएक्टर और है जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, है ना। अगर वो भी जनरेट करना शुरू कर दे तो मान लेते हैं कि 22,480 मेगावाट 2031-32 तक जनरेट करना शुरू हो जाएगा। अगर टोटल इलेक्ट्रिसिटी में Nuclear energy का अगर शेयर की बात करें तो अभी इंडिया में लगभग 3.1% ही है, यानी जो भी इलेक्ट्रिसिटी हम यूज करते हैं उसमें 3.1% ही इलेक्ट्रिसिटी है जो Nuclear energy से आता है। मतलब पूरे विश्व में सबसे कम शेयर इंडिया का ही है।
अरे बात समझ, यानी और कंट्री में जो भी 31 कंट्री है जो भी इलेक्ट्रिसिटी Nuclear Energy यूज करते हैं, इससे ज्यादा है। अरे बात समझ में, इसके बावजूद भी इंडिया ने ट्रिपलिंग डिक्लेरेशन जो COP28 में हुआ है दुबई में, उसमें भाग नहीं लिया। आ रहा है बात समझ में? इसलिए नहीं भाग लिया कि एक तो यूरेनियम हमारे पास है नहीं, लेकिन यूरेनियम का तोड़ भी हमने सेकेंड स्टेज थर्ड स्टेज में अपने थोरियम को यूज करने, देखिएगा वीडियो तभी समझ में आएगा, तो थोरियम का यूज करने पर बात चर्चा कर रहे हैं, है ना, इसीलिए इन्होंने कहा कि नहीं हमारे पास तो है ही नहीं, तो हम क्यों इसको ले। तो यह स्थिति है हमारे इंडिया का। क्लियर? इस तरह इलेक्ट्रि-, Nuclear Energy से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। So this is all about the news. Clear? इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy पे डाल दूंगा, वहां से आप लोग देख सकते हैं और उस चैनल को भी ज्वाइन कर लेंगे। अगर इस वीडियो से कुछ आप इंफॉर्मेटिव लगा हो, कुछ सीखे हैं आप, तो प्लीज इसको लाइक और शेयर अपने दोस्तों में जरूर करेंगे। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.